nagpur नगर निगम द्वारा नागरिकों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए विशेष प्रयास किए जा रहे हैं। इसी सिलसिले में सोमवार को चिकित्सा सेवा एवं स्वास्थ्य विशेष समिति के अध्यक्ष महेश महाजन ने राष्ट्रीय नागरिक स्वास्थ्य मिशन योजना के तहत शहर में तेईस औषधालय को शामिल करने की मंजूरी दी। सोमवार देर से डॉक्टर इस संबंध में पंजाबराव देशमुख स्मृति स्थायी समिति हॉल में एक बैठक आयोजित की गई थी। बैठक में चिकित्सा सेवा एवं स्वास्थ्य विशेष समिति के उपाध्यक्ष विक्रम ग्वालबंशी, सदस्य विद्या कान्हेरे, भावना लोनारे, सदस्य नागेश मानकर उपस्थित थे। वहीं नगर निगम के चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, अपर सहायक चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी विजय जोशी मौजूद रहे। इस समय निगम के अधीन औषधालय एनएचयूआई है, चर्चा में शामिल थे। निगम के तहत राष्ट्रीय नागरिक स्वास्थ्य मिशन योजना 2014-15 से शुरू की गई थी। उस समय 17 नागरिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र चालू थे और 2021 तक उनतीस यूपीएचसी थी। यह आगे बढ़कर 2021-22 के लिए कुल इक्यावन यूपीएचसी हो गए। इनको मंजूरी दे दी गई। इसकी जानकारी नगर चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने प्रस्तुत की। उन्होंने आगे कहा कि निगम के तहत कार्यरत तेईस औषधालयों में से चौदह औषधालय को नागरिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में परिवर्तित किया जाना है। इस केंद्र के लिए इक्यावन जनशक्ति स्वीकृत की गई है। साथ ही इसके लिए सुबह आठ बजे से शाम चार बजे तक और फुल टाइम एमबीबीएस का समय होगा। उन्होंने बताया कि चिकित्सा अधिकारी कार्यरत रहेंगे। साथ ही इंदिरा गांधी अस्पताल व पांचपावली प्रसूति अस्पताल में निःशुल्क सामान्य व सिजेरियन डिलीवरी की जा रही है। इस अस्पताल में 24 घंटे एक डॉक्टर उपलब्ध रहेगा। नतीजतन यहाँ की ओपीडी में रोजाना 70 से 80 मरीजों की जांच हो रही है, संजय चिलकर ने कहा। विशेष स्वास्थ्य समिति के अध्यक्ष महेश महाजन ने अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से नहीं निभाने वाले या हमेशा अनुपस्थित रहने वाले डॉक्टरों के खिलाफ कार्रवाई के निर्देश दिए। उन्होंने निगम के कुछ अस्पतालों में ओपीडी समय से पहले बंद होने की शिकायतों को देखते हुए निर्धारित समय का पालन करने के भी निर्देश दिए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोर के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.